माता कालिका के अनेक रूप माने जाते हैं, जिनमें से एक है माँ भद्रकाली। माँ भद्रकाली को शांति की देवी माना जाता है और इनकी पूजा से नकारात्मक ऊर्जा का नाश होता है। माँ भद्रकाली पांडवों की कुलदेवी भी थीं। माँ भद्रकाली की पूजा करने से क्या लाभ मिलता है, उनकी सिद्धि कैसे प्राप्त होती है, उन्हें भोग में क्या चढ़ाते हैं, इन्हीं सब बातों को विस्तार से जानने के लिए ऊपरी बाधाओं पे काम कर रहे आचार्य प्रशांत जी से आज रूबरू होंगे। मुझे यकीन है आज का पॉडकास्ट बहुत खास होने वाला है, क्योंकि आज हम जिस विषय पे बात करने वाले हैं उसे आपको सुनकर और समझकर बहुत आश्चर्य भी होगा और बहुत मज़ा भी आएगा, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं माँ भद्रकाली और कामाख्या देवी माँ के बारे में और उससे प्राप्त सिद्धि के बारे में। आचार्य प्रशांत आज हमारे साथ हैं, जिनसे हम बहुत सारी बातें करेंगे। सबसे पहले हम उनका स्टूडियो में स्वागत करते हैं। प्रशांत जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
जय श्री राम, जय माँ भद्रकाली।
जय माँ भद्रकाली। और मैं चाहती हूँ किसी भी कार्यक्रम की शुरुआत जहाँ हम भगवान देवी माँ को याद करके कर रहे हैं, तो मुझे लगता है उन्हीं के मंत्रों से अगर हम कुछ शुरुआत करें तो और भी अच्छा हो जाएगा।
जी बिल्कुल। ओम श्री गणेशाय नमः। ओम अघोरेभ्यो अधिघोरेभ्यो घोर घोरतरेभ्यः सर्वेभ्यः सर्वेभ्यो नमस्ते अस्तु रुद्ररूपेभ्यः। ओम नमः शिवाय। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। ओम ग्लौं हुं क्लीं जुं सः ज्वल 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 प्रज्वल प्रज्वल ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे ज्वल हम सम लम शम फट स्वाहा।
प्रशांत जी, आपकी उम्र सिर्फ तीस वर्ष की है और आप कामाख्या देवी और माँ भद्रकाली के भक्त हैं और आपने सिद्धियाँ भी प्राप्त की हैं।
जी।
इतनी कम उम्र में आपने ये सिद्धि कैसे प्राप्त कर ली? आपको इन सब चीज़ के पीछे आपको किसने इंस्पायर किया?
देखिए, कई बार क्या होता है कि हमें कुछ, जैसे हम मंत्र जाप करते हैं तो हमें कुछ मंत्र सिद्ध हो जाते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता। ऐसी एक बार हुआ था, नीचे मतलब हमारी बिल्डिंग में नीचे एक भैया रहते हैं, तो उनका ना मैंने चेहरा देख के बता दिया, मैं कहा भैया दो दिन के लिए ना संभल के रहना, दिक्कत आएगी।
अच्छा।
वो बोले यार मजाक कर रहा है। और वो अभी ये लगा लो उन्होंने मजाक में लिया और अष्टमी वाले दिन उनके घर में आग लग गई थी।
ओके।
अब बात आती है कि सिद्धि अगर प्राप्त हुई है तो कैसे पता चलता है? या तो स्वप्न के द्वारा आपको पता लग जाएगा।
स्वप्न से भी पता चलता है।
जी, या जैसे अगर हम कोई अर्जी लगाते हैं माता को तो या तो कानों में आवाज़ आ जाती है या स्वप्न के द्वारा पता लग जाता है।
हम्म।
क्योंकि हम कोई भी काम करते हैं सबसे पहले माता के आगे अर्जी लगाते हैं कि माता ये काम करना है या नहीं, क्योंकि कई बार क्या होता है, कई बहुत से लोग हैं जो झूठ बोल देते हैं।
हम्म हम्म।
तो सबसे पहले हम माता के आगे अर्जी लगाते कि माता इसका काम करना है या नहीं। माता ने अगर हाँ बोल दिया तो फिर उस काम को कोई भी नहीं रोक सकता, वो करना ही करना है।
इसके माध्यम से आपने अब तक कितने लोगों को, जो सिद्धियां आपने प्राप्त की, अब तक कितने लोगों को आप ठीक कर चुके हैं?
करीबन अगर काउंट तो मैंने नहीं किया है, बट मैं अगर बताऊं तो करीबन ढाई सौ तीन सौ।
ढाई सौ तीन सौ लोगों को आप ठीक कर चुके हैं और पूरी तरीके से वो ठीक हैं।
जी। पूरी तरीके से ठीक है।
ठीक है। तो उनमें जैसे जो प्रॉब्लम्स आती हैं, तो वो किस तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं वो?
देखिए, कई बार क्या होता है कि इंसान अगर जैसे ऊपर बढ़ता है ना, तो कई रिश्तेदार या कोई भी ऐसा होता है कि जो उनको टांग पकड़ के नीचे खींचना चाहता है, बट वो खींचते नहीं है। तो लोग इस चीज़ का ज़्यादा प्रयोग करते हैं, तंत्र का ज़्यादा प्रयोग करते हैं।
लेकिन आपने कहा कि आप तंत्र नहीं करते।
मैं तंत्र नहीं करता। तंत्र देखिए, आज के टाइम पे ना तंत्र लोगों ने एक मतलब गलत बना रखा है इस चीज़ को, जबकि तंत्र गलत नहीं है। तंत्र माता पार्वती और भगवान महादेव ने तंत्र नाम का बीज बोया था लोगों के कल्याण के लिए, ईश्वर की शीघ्र शीघ्र प्राप्ति के लिए। लेकिन आज कुछ तांत्रिक, कुछ बाबा लोग ऐसे हैं जो चंद पैसे लेके दूसरों की ज़िंदगी ख़राब करते हैं।
हम्म। हम्म लेकिन तंत्र या स्पिरिचुअल में अ, किसी भी तरह की विद्या जो रहती है आपके पास होती है, मुझे लगता है कि उसके लिए हमारे अ, कहीं पर भी चार्ज तो करना ही नहीं चाहिए। जो भी नॉमिनल सा वो अपनी इच्छा से कुछ दे के चला जाए तो ठीक है, मांगना तो चाहिए ही नहीं, है ना।
बिल्कुल सही बात है।
लेकिन आज लोगों ने बिजनेस और धंधा बनाया हुआ है इसको, है ना।
बिल्कुल बनाया हुआ है।
तो जैसे मैं आपसे जानना चाह रही हूँ इसके बारे में, आप क्या करते हैं, कुछ चार्ज करते हैं?
सी, हम चार्ज नहीं करते, पहली चीज़ हमारी कोई फ़ीस नहीं है। बट हाँ, जब आपका उतारा होता है उसमें जो विधि सामान लगता है,
उसके बस आप कहते हैं कि भाई ये
नहीं, मैं सामान की लिस्ट दे देता हूँ, ले आओ।
हम्म हम्म। प्रशांत जी, अभी आपने जैसे मुझे भद्रकाली का मुझे बताया कि जो आपने उसकी सिद्धि प्राप्त की और किस तरीके से आप लोगों का निवारण, मतलब लोगों को बाधाओं से मुक्त करा रहे हैं।
जी। जी।
अब जैसे कामाख्या देवी का, उसमें आपने क्या सिद्धि प्राप्त की है?
देखिए, कामाख्या देवी को लोगों ने मतलब एक होता है ना कि लोग बोलते हैं कामाख्या जा रहे तो सोचते हैं कि तंत्र करवाने जा रहे हैं। कामाख्या देवी आप ये लगा लीजिए, अगर आपने उनको पूज लिया, आपका कोई पैर नहीं खींच सकता सक्सेस से।
हम्म।
दूसरी चीज़ ये कि माना कि तंत्र की देवी हैं वो, लेकिन तंत्र बनाया ही अच्छे कर्मों के लिए गया था। पौराणिक काल में वहाँ नरबलि चढ़ चढ़ा करती थी, बलियाँ आज भी चढ़ती हैं वहाँ पे।
हम्म।
लेकिन अब जैसे जिस प्रथा में हम चल रहे हैं या जो प्रथा वहाँ चल रही है, ये गलत है। भाई माता नहीं बोलती कि किसी की बलि दो, आप किसी को जन्म नहीं दे सकते तो कम से कम मृत्यु तो मत करो उसकी।
बिल्कुल। और वैसे भी आ, काली की पूजा जो होती है दिवाली की रात के समय पे, काली की पूजा की आ, पूजा पूरी नहीं होती जब तक बलि नहीं चढ़ाई जाती।
देखिए, अब बलि अगर आप बोलें तो सीधी सी बात है, रक्त चाहिए होता है।
रक्त चाहिए होता है और बलि चढ़ती है। काली का मंदिर हमने वेस्ट बंगाल में देखा है, काली के मंदिर में वहाँ पे सब जगह मंदिरों में बलि की एक जगह बनी होती है और वहाँ पे बलि दी जाती है।
देखिए, कई कई बार जैसे हम्म, ये प्रथा गलत है थोड़ी, अगर मेरे अगर समझ से चलें, क्योंकि देखो अगर आपको रक्त ही चढ़ाना है तो अपनी अनामिका उंगली का चढ़ाओ। निर्जीव की हत्या करने से सीधी सी बात है, क्योंकि आप किसी को मार रहे हो तो मेरे हिसाब से तो आपको नर्क भी नहीं मिलेगा।
हम्म।
दूसरी चीज़ ये, अगर आप सच में आप माता को पूज रहे हो तो सात्विक तरीके से पूजो, क्योंकि अगर आप तांत्रिक तरीके से कोई देवी देवता को पूजोगे तो आपका नाश है।
प्रशांत जी, आपने कहा माँ भद्रकाली कामाख्या देवी की आपको सिद्धि प्राप्त है, है ना? तो ये जो सिद्धि आपने प्राप्त की उसके लिए आपने अभी जो बताया कि आपने चालीस दिन आपने पूजा की थी, तो ये दोनों सिद्धियों को इतनी इतना समय ही आपने दिया या कामाख्या देवी के लिए अलग तरीके से आपने पूजा अर्चना की थी?
कामाख्या देवी के लिए कम से कम मेरे को 108 दिन लग गए थे सिद्ध करने में, क्योंकि अड़चने आपको इतनी मिलेंगी इस, इस रास्ते में कि अगर आपका गुरु आपके साथ में नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते। इस कामाख्या देवी की सिद्धि अगर मैंने मैंने अगर प्राप्त की है तो जग कल्याण के लिए की है, पहली चीज़ तो ये। दूसरी चीज़, मैं उनको भूत बाधा प्रेत बाधा उतारने में कभी भी नहीं आगे करता।
हम्म हम्म।
मैं उनको सीधा सा है कि लोग सक्सेस कैसे हों उसके लिए यूज़ करता हूँ उनको। अब जैसे कई होता है कि कुंडली दिखाते हैं, कुंडली के जो ग्रह हैं वो माता भद्रकाली और माता कामाख्या के अनुकूल चलते हैं।
हम्म।
अब जैसे आप जादू टोना बोलते हैं, जादू टोना माता भद्रकाली के चरणों से निकलता है, इसलिए भूत प्रेत बाधा उतारने के लिए माता भद्रकाली का इस्तेमाल किया जाता है, उनको पूजा जाता है। माँ कामाख्या की अगर बात करें तो काम्या काम्या सिंदूर आपने सुना होगा।
हम्म।
काम्या सिंदूर क्या करता है? आप जब उसको लाके अपने घर में रखते हैं, उसकी पूजा करते हैं, पूजा करते हैं, तो क्या वर्क करता है वो आपकी लाइफ में?
लॉकर में रखते हैं या पूजा करते हैं,
सक्सेस ही तो दिलाता है आपको।
सक्सेस के लिए ही लेकर आते हैं।
माता कामाख्या सक्सेस ही दिलाती हैं। उनको हम भूत भूत प्रेत ये सब उतारने के लिए हम उनको यूज़ नहीं कर सकते।
प्रशांत जी, जैसे अभी आप आपने बताया कि भूत प्रेत जो चीज़ें होती हैं, क्या ये वाकई होती हैं क्या?
जी बिल्कुल होती हैं।
मतलब कैसे आप इसको एक्सप्लेन करेंगे?
भूत प्रेत को अगर मैं एक्सप्लेन करूँ तो ज़्यादातर लोगों ने मूवीज़ में देखा है शायद ये सब।
मूवीज़ में देख के लोगों को जैसे आजकल तो सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा डेवलप है, तो हॉरर्स देख देख के उनको लगता है कि ये कुछ होता होगा या कुछ है या कुछ मैजिक है या कुछ इस टाइप से चीज़ें हैं, लेकिन क्या एक्चुअल में वाकई ये चीज़ें होती हैं क्या?
बिल्कुल होती है।
तो वो मतलब कैसे आपने महसूस किया? आपने क्या अभी तक कहीं कुछ ऐसा फेस किया?
बिल्कुल।
कोई स्टोरी आपके पास अगर है तो मैं चाहूँगी आप हमारे दर्शकों को सुनाएं। इस पॉडकास्ट के माध्यम से उनको कम से कम ये पता चलेगा कि भूत प्रेत होते हैं।
एक बार क्या हुआ, मैं और मेरा फ्रेंड यूपी गए थे।
हम्म।
असल में उसका मेरे पास पिछले दिन रात में कॉल आया था साढ़े तीन बजे।
हम्म।
और उसने मेरे को बताया कि भाई ऐसे ऐसी चीज़ें चल रही हैं। तो मैं कहा हुआ क्या, पहले मेरे को बता। कह रहा भाई बस बता नहीं सकता, तेरे को चलना पड़ेगा साथ में। मैं कह रहा ऐसे अचानक कैसे जाऊँ मैं? तो जैसे यार दोस्तों में होता नहीं है, भाई नहीं है प्लीज़ चल दे।
हम्म हम्म।
तो अगले दिन सुबह हम लोग निकले साढ़े पाँच बजे, हम वहाँ लगभग दस दस साढ़े दस बजे पहुँच गए थे। और मैं मतलब फ्रेंड के घर पे ही था, उसके मामा का घर उससे थोड़ा सा दूर था। तो हम लोग रात में निकलने वाले थे वहाँ से, उसके घर से। तो करीबन आठ साढ़े आठ नौ बजे का टाइम हो रहा था, हम उसके घर से उसके मामा के घर के लिए निकले। मतलब एक दिन पहले ही उसके पापा ने बाइक की सर्विस करा के खड़ी की हुई है, बाइक में कोई इशू था ही नहीं, ठीक है।
ओके।
और उसी दिन जिस दिन हम उसके मामा के यहाँ निकले, उसी दिन मेरे को एक हवन और करना था। तो हम लोग निकले तो पहुँच तो हम गए जैसे तैसे करके, क्योंकि जब भी हम किसी के घर जाते हैं ना या कुछ उतारा करने जाते हैं तो हम एक चीज़ होती है हमारी, हम अभिमंत्रित करके उसको बांध के आते हैं ताकि वो कीलित रहे। अगर हम उसको कीलित नहीं करेंगे ना, और क्योंकि ये चीज़ें क्या होती है, ये चीज़ें जल्दी से पहचान जाती कि कौन कैसा है।
कीलित से मतलब क्या है?
कीलित मतलब एक बाउंड्री बना देते हैं ताकि वो चीज़ उस बाउंड्री से बाहर ना जाए।
अच्छा। बाहर ना जाए।
पढ़ा लिखाई इनसे होती नहीं है, लेकिन दिमाग से बहुत तेज़ होती हैं ये। ये इंसान को देख के समझ जाती हैं ये।
अच्छा। मतलब कीलित कोई चीज़ है?
कीलित हम लोग कोई चीज़ होती है, हम उसको अभिमंत्रित करके बांध के आते हैं,
बांध के आते हैं। अच्छा, जैसे लोग कहते हैं कि उसका घर बांध दिया या कुछ लाइक इस टाइप से कुछ चीज़ें होती हैं।
वो बांधना अलग होता है।
अच्छा।
तो हमने हम मतलब रात के बारह साढ़े बारह बजे हमने बांध तो दिया, वो कीलित कर दिया। हमने लड़के से बात भी की।
हम्म हम्म।
लड़का उस टाइम पे ये लगा लो, अगर किसी कोई अगर पॉजेस होगा ना किसी चीज़ से, वो किसी भी साधक की, किसी भी तांत्रिक की आंखों में नहीं देखेगा।
अच्छा।
और वो लिटरली वो लड़का मेरी आंखों में देख ही नहीं रहा था, मतलब थोड़ी देर देख रहा था फिर नीचे।
हम्म हम्म। फिर नीचे कर लेता था।
क्योंकि होता ये है कि जैसे किसी कोई अगर पॉजेस है ना, हमारा मंत्रों का जाप अंदर ही अंदर चलता रहता है, फूंक मार दी तो वो चीज़ उभर के बाहर आती है। फिर
हम्म। ठीक है, फिर क्या हुआ?
उसके बाद हम कीलित करके हम कितना बाइक हमने स्टार्ट की, खेतों का रास्ता था, अचानक ही मकड़ी के जाले आए।
अच्छा।
तो हमें लगा यार खेत हैं तो शायद हो गया होगा।
मत हम्म।
तो हम साफ़ वगैरह करके हम निकले, हम दो किलोमीटर चले होंगे, बाइक बंद हो गई।
बाइक बंद होगी तो जो दो ही लोग थे हम
कितने लोग थे आप लोग? दो लोग। एक आप थे, एक फ्रेंड जिसके लिए आप आए थे।
और एक मेरे फ्रेंड। हम्म, अब बाइक बंद हुई तो उसका तो रोना चालू, कह रहा भाई कुछ भी करो घर पहुंचाओ बस। अब बाइक स्टार्ट करें, बाइक स्टार्ट ना हो, फिर एक दिन पहले सर्विस होके आई है, टैंक फुल है पेट्रोल से। हमने उसका प्लग चेंज किया, एक एक्स्ट्रा प्लग रखा हुआ था उसके पास, उसका प्लग चेंज किया।
अच्छा।
प्लग चेंज करने के बाद भी नहीं हुई। फिर मैंने माता को याद किया, मैं कहा माता बस आज कैसे भी करके पहुंचा दे घर। बाइक स्टार्ट हुई, बाइक स्टार्ट होते ही मतलब मुश्किल से तीन या चार किलोमीटर चले होंगे। अब उसने बात छेड़ दी दोबारा, कह रहा भाई इसमें था क्या उस लड़के के लिए, कहता भाई इसमें था क्या लड़के में ऐसा।
किसने छेड़ी बात?
लड़के ने जो मेरे साथ था, जो मेरा फ्रेंड था, उसने बात छेड़ी कि भाई ये इसमें मामा के लड़के में था क्या मेरे।
उस लड़के। हम्म हम्म।
अब मैं उसको बताने लगा, बाइक फिर बंद। अब ये समझ लो कि मेरे को वहाँ वापस दोस्त के घर जाके हवन करना है। एक चीज़ हम करके आए हैं ऑलरेडी, बाइक की सर्विस हुई हुई है, प्लग भी चेंज है, पेट्रोल भी फुल है। फिर मैंने माता को याद किया, मैं कहा माता आज पहुँचा दे बस कैसे भी करके।
हम्म हम्म।
तो जैसे तैसे करके बाइक स्टार्ट हुई, फिर वो तीन चार किलोमीटर चल के फिर बंद हो गई।
अच्छा।
उसके बाद मतलब वो जो मेरे जो पीछे बैठा था वो हिम्मत हार चुका था, मतलब उसके कानों में आवाज़ आने लग गई थी, उसको ऐसा लग रहा था पीछे कोई बैठा है उसके, वो एकदम ऐसे चिपक के बैठा हुआ था मेरे से।
अच्छा। अच्छा, फिर क्या हुआ?
फिर उसके बाद मैं कहा तू घबरा मत, चल रहे हैं घर ही। तो अब रात में दो ढाई बज रहे थे और ये लगा लो अब भी करीबन पाँच सात किलोमीटर का रास्ता था, और वो रास्ता ऐसा था कि जहाँ पंछी भी ना मिले,
खतरनाक था, जैसे हॉरर मूवीज़ में होता है।
खेतों का रास्ता था पूरा।
खेतों का रास्ता।
मैंने माता को याद किया, मैं कहा माता क्या कर पा रहा, मैं कहा मेरा तो ठीक है, मैं तो झेल लूँगा, जो बाइक पे बैठा हुआ है उसका क्या।
लेकिन जो बाइक पे बैठा हुआ है उसका क्या होगा? उसकी घबराहट के मारे उसकी रोना छूट रहा था।
उसकी घबराहट के मारे उसको दिक्कत, उसको मतलब ये लगा लो तुरंत लूज़ मोशन लग गए थे, वॉमिटिंग लूज़ मोशन तुरंत लग गए थे।
हम्म।
उसके बाद पता नहीं कहाँ से दो बंदे आए स्प्लेंडर पे, तो उसको उनसे हेल्प मांगी, हेल्प मांगी तो उन्होंने की भी।
अच्छा।
वो जो सात किलोमीटर का रास्ता था ना, कब कंप्लीट हुआ पता भी नहीं लगा, और वो लड़के कहाँ गए।
आपको क्या लगा वो कौन थे? माँ ने भेजे थे।
बिल्कुल
उसके बाद उसका मैटर सॉल्व हुआ?
हाँ। फिर घर जाके हवन किया। अब हवन कर रहे हैं तो लकड़ियाँ नहीं जल रही, लकड़ी लकड़ियाँ एकदम सूखी हुई हैं, घी डाल रहे हैं, घी हवा चल ही नहीं रही है। तो जैसे तैसे करके हवन की, हवन हमने कंप्लीट किया। फिर रात में उसको तो खैर कुछ नहीं हुआ, मतलब जो उसकी चीज़ में कीलित करके आया था वो मेरे सीने पर आके बैठ गई थी।
अच्छा।
हमारे साथ होता ही है,
हाँ, ये तो सुनने में आता है कि जो सिद्धियाँ मतलब जिनके पास होती हैं और वो किसी को ठीक करते हैं तो उनके ऊपर भी चीज़ें आती हैं। तो ऐसा नहीं कि मूवी में ये सब जो शॉट्स होते हैं जो लगाए जाते हैं वो सब समझ के ही लगाए जाते हैं।
बिल्कुल आती हैं। तो हुआ क्या, अब वो तो मेरे को बोल रहा है कि भाई मेरे को मत भेज, भोग लेके आया हुआ हूँ। मतलब भोग तो बता, भोग किस चीज़ का लेके आया तू।
कह रहा बकरे का। मैं कहा बकरा मैं दूंगा नहीं, लौंग और बताशे में जा सकता तो बता। कह रहा मैं नहीं जाऊँगा। मैं कहा तू क्या, तेरा तो बाप भी जाएगा। फिर उस दिन मैं रात में सोया नहीं। एक होता ना कि पानी का सोर्स होता है, आपको पता होता है कि पानी कहाँ से आ रहा है।
हम्म हम्म।
उस दिन मेरी जो गांव में जैसे खाट होती है, पता ही नहीं लगा कहाँ से गीली हो रही है, पूरी खाट गीली हो गई थी।
हम्म। फिर वो गया?
गया। खैर फिर अगले दिन हम लोग जब गए हवन करने, वो लड़का हवन में बैठ ही नहीं रहा। उसको जैसे तैसे पकड़ के बिठाया। बिठाने के बाद
क्या एज थी उस लड़के की?
उस लड़के की एज होगी इक्कीस या बाईस साल।
इक्कीस और बाईस साल। अच्छा।
मैं वो रीज़न भी बताऊंगा कि उसके ऊपर हावी क्यों हुआ ये।
हाँ बताइए।
उसकी ताई का किया हुआ था उसके ऊपर।
अच्छा।
उस, उसकी ताई ने सिर्फ दो चीज़ें भेजी थी, भिजवाई थी किसी तांत्रिक के थ्रू। वो दो चीज़ों के साथ पांच चीज़ें और आ गई थी उसके पास।
अच्छा, क्या भिजवाई थी?
जिन
जिन? जिन भी कोई चीज़ होती है?
होती है।
सुना तो है मैंने, लेकिन मतलब जिन क्या होता है मतलब?
जिनको उतारना इतना आसान नहीं है। मतलब लोग सोचते हैं कि हाँ बाबा है तो उतार देगा।
सबसे ज़्यादा टफ होता है जिन को उतारना, और वो पूरी ज़िंदगी भी नहीं छोड़ते हैं।
सबसे ज़्यादा टफ होता है जिनको उतारना।
वो एक बार पकड़ लेते हैं तो छोड़ते नहीं हैं, आसानी से नहीं छोड़ते, या फिर वो अपने साथ ही लेकर चले जाते हैं।
छोड़ते नहीं है, साथ ही लेके जाते हैं।
हम्म, सुना है मैंने ये।
तो हुआ क्या, हम लोग हवन कर रहे थे। हवन में जैसे जैसे आहुतियाँ डल रही थी, वो इंसान अकड़ता जा रहा था,
अच्छा, अकड़न से मतलब होता है कि पूरा शरीर अकड़ जाता है, टेढ़ा हो जाता है पूरा, मतलब पीछे की तरफ बैंड हो जाता है, लाइक जैसे मूवीज़ में दिखते हैं लोग, देखते हैं वो हवा में उड़ते हुए दिखते हैं लोगों को।
अकड़ जाता है, टेढ़ा हो जाता है।
एक्चुअल में हवा में तो नहीं उड़ते, लेकिन वो बैंड हो जाते हैं पूरी तरीके से अकड़ के।
नहीं। फिर वो जैसे तैसे करके हमने हवन किया, हवन हमने पूर्ण किया। उसके बाद जिन थे वो तो चले गए थे, अब रह गई चुड़ैलें। मतलब एक घर में घूम रही थी, दो उसके शरीर में थी।
तो आपको क्या ऐसे दिखाई देती हैं क्या?
आभास हो जाता है।
आभास होता है।
मैंने बताया ना, कानों में आवाज़ आ जाती है।
हम्म हम्म। तो आपने चुड़ैल को भी भगाया?
वो उसको भगाना मतलब ये लगा लो, हम रात में तीन बजे मटकियाँ लेने गए थे।
मठिया खाती हैं वो?
क्योंकि नहीं, वो विधि ही मटकी में होती है।
मटकी? मैं सोची मटरी।
नहीं नहीं, मटकी,
मठिया, मठिया मतलब वो मिट्टी का जो होता है,
मिट्टी का जो होता है जिसमें पानी रखते हैं।
पानी रखते हैं।
मटकियाँ लेके आए, पांच मटकियाँ हम लेके आए थे। और उसमें हमने मतलब कुछ रहता है, हमने डाला पांचों मटकियों में और हमने उनको जलाया। जला के उनमें ना पांचों में एक साथ आहुति देनी थी, एक साथ।
अच्छा।
अब एक मटके में मैं लगा, एक मटके में उसके पापा <laughs> लगे, एक मटके में उसकी मम्मी लगी, ऐसे कर करके आहुति दी। अब हुआ क्या, जैसी हमने मतलब ये लगा लो नाइन मतलब नब्बेवीं आहुति थी, मटके पाँचों फूट गए
अच्छा।
अपने आप ही। फूटे तो उनकी तो हालत ख़राब हो गई थी। हम फिर मटके लेके आए, फिर हमने उस चीज़ को कीलित किया, मटकों को कीलित किया पहले, उसके बाद फिर हमने विधि चालू की। अब उसमें से क्या था, हमने विधि करने के बाद वो जो एक मटका था ना, वो हमने सुनसान जगह पे छोड़ के आना था।
अच्छा।
तो वो मटके को हम सुनसान जगह पे छोड़ने भी गए। मैंने उनको सीधा बोल दिया था, देखो जैसे ही मैं उतरूँ तुम भग लेना।
अच्छा।
मैं कहा तुम भग लेना, तुम रुकना मत। अब मैं जैसे ही वो मटका रखने गया तो पीछे से लात मारी किसी ने,
आपके।
और मतलब मेरे हाथ पैर ऐसे हो गए थे कि हिला ही नहीं पा रहा था,
तो मटका गिरा आपके हाथ से।
मैं हिला ही नहीं पा रहा था। फिर उसके बाद जैसे तैसे करके माता को याद करके, जैसे क्योंकि हमें जो गुरु मंत्र मिलता है उसमें सीधे सीधा सा है, जो जैसे हमें हमारा शरीर बंधन हो जाता है तो उसको खोलने का भी रहता है, तो हमने गुरु मंत्र का जाप किया। उसके बाद हम उठे, उसको फ़ोन किया, मैं कहा भाई लेने आ। अब वो लेने आया तो अब प्रेत प्रेत था, भगाना उसको भी था।
हम्म? जो लेने आया
दोस्त लेने आया, मैं कहा तू मेरे को लेके जा अब यहाँ से। उसके बाद जब उसके घर पहुँचे तो अब दो प्रेत और बचे थे, वो भी निकालने थे।
उसके घर में
अब वो निकालने तो मेरी तो हिम्मत थी नहीं, क्योंकि जब आप ऐसी चीज़ें उतारते हो ना, और ये चीज़ जब आपके ऊपर हावी होती है, आपका शरीर तोड़ देती है। फिर भी जैसे तैसे करके हमने उस विधि से प्रेत को भी हटाया।
मुश्किल से, लेकिन हटा दिया आपने। तो ऐसे चैलेंजेस आपके काफ़ी लोगों के साथ आते होंगे।
बिल्कुल आते हैं।
तो आपने जैसे अभी भूत प्रेत और ये चुड़ैल सबकी जो बात की, इनका मैं थोड़ा डिफरेंस जानना चाह रही हूँ। प्रेत, भूत, प्रेत और चुड़ैल ये एक ही चीज़ नहीं है?
देखिए चीज़ तो एक ही है।
हम्म। भूत किसको कहते हैं?
भूत कहते हैं उसको जो शमशान में मुर्दों की राख खाता है,
मुर्दों की राख खाता है।
ठीक है।
अच्छा।
प्रेत कहते हैं उनको जिनका पिंड अच्छे से दान नहीं हुआ, उनको पितृ बनना था लेकिन प्रेत योनि में चले गए, वो प्रेत होते हैं।
अच्छा।
चुड़ैलें वो होती हैं जो गर्भावस्था में जिनकी मृत्यु हो जाती है, वो चुड़ैल योनि में जाती हैं। अगर उन्होंने बच्चे को जन्म दे दिया है उसके बाद वो ठीक है किसी भी योनि में जाती हैं, लेकिन अगर गर्भावस्था में ही उनकी मृत्यु हुई है तो वो चुड़ैल योनि में ही जाएंगी।
अकाल मृत्यु जिसकी होती है?
देखिए अकाल मृत्यु क्वेश्चन आपने बहुत अच्छा पूछा है। अकाल मृत्यु से आप क्या समझते हैं?
अकाल मृत्यु से जो मेरी नॉलेज में है कि जिसकी ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है, यानी कि एक्सीडेंट घटना घटी और उसकी डेथ हो गई, यानी कि उसको क्षण भर सोचने के लिए भी कुछ भी नहीं बचा, वो सोच भी नहीं पाया और वो दुनिया से चला गया।
हम्म। ठीक है।
यही होता है I think.
अकाल मृत्यु की परिभाषा कुछ अलग है। आजकल लोगों को हार्ट अटैक आ रहे हैं, वो भी अकाल मृत्यु है।
हाँ, अचानक ही हो गई ना।
ये सोचें कि किसी को गंभीर बीमारी हो गई, बीमारी के चलते उसकी मौत हो गई, लोगों को लगता है कि उसका समय आ गया।
हम्म।
लेकिन नहीं, वो भी अकाल मृत्यु में ही काउंट होगा। मृत्यु वो है जिसमें आपको प्राण छोड़ते हुए कष्ट ना हो। मृत्यु इज़ डिफरेंट, अकाल मृत्यु इज़ different.
तो is different हाँ। प्रशांत जी, बहुत इंटरेस्ट आ रहा है आपसे बात करते हुए, क्योंकि एक बहुत ही अलग हटके ये विषय है जिसमें लोगों को, मुझे लगता है हर किसी को, यंगस्टर्स को भी इनफैक्ट इन सब बातों को जानने की बड़ी इच्छा रहती है। मतलब हम अपने आसपास, हमें पता तो नहीं चलता कि क्या चीज़ है, लेकिन रहती सब हमारे आसपास ही हैं। और जैसे आपने कहा भूत प्रेत ये सब चीज़ें जो मरने के बाद हम किस योनि में जाएंगे, उसका, उसे हमें तो नहीं पता हम कहाँ जा रहे हैं। ये तो आप जैसे लोग देखते हैं, मतलब आप जैसे लोगों को दिखाई कुछ देता है कि भैया ये भूत है, ये प्रेत है, ये चुड़ैल है, या जो भी है रिलेटेड, लेकिन लेकिन हमें हमें नहीं पता कि हम कहाँ जा रहे हैं।
हम्म हम्म।
हम सिर्फ अपने इस जन्म में हम कर्म करते हैं और उसे हम देखने के लिए हम क्या वहाँ तक पहुँच पाएंगे, क्या हम उसे देख पाएंगे, क्या हम उसे समझ पाएंगे, ये हमें नहीं पता इसके बारे में। लेकिन लोग कुछ ना कुछ इस पे लगे रहते हैं, करते रहते हैं, अपने आप को ठीक करने की कोशिश करते हैं और वो तब सोचते हैं अपने कर्मों को ठीक करने की, या एक सही परिभाषा अगर मैं सही उससे बोलूँ, फिफ्टी के बाद वो सोचते हैं कि अब तो जो कर लिया कर लिया, अब तो कुछ कर्म अच्छे कर लो।
इंसान पचास की आयु तक पिछले जन्म के कर्म भुगतता है।
अच्छा।
इस जन्म के जो कर्म हैं वो पचास के बाद भुगतेगा, क्योंकि पिछले जन्म में जो आपने कर्म किए थे तो किसी ना किसी जन्म में तो भुगतने ही पड़ेंगे।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अब आपने इस जन्म में जो कर्म किए हैं वो आप अगले जन्म में भुगतोगे।
हम्म।
आप कर्मों से छुटकारा नहीं पा सकते। आप आप अगर ये सोचो कि मैं गंगा नहा लिया तो कर्मों से पीछा छूट गया।
वो तो आपके साथ लगा ही रहेगा। हम्म।
अब एक बात बताओ, माँ गंगा के पाप धोने के लिए ही है भाई।
हम्म।
माँ गंगा का गंगा स्नान करने से जो आपने पाप कर्म किए हैं उनके जो आपको कष्ट होने वाले हैं ना आगे जाके, उनकी मात्रा कम हो जाएगी, लेकिन कष्ट आपको भोगने ही पड़ेंगे।
बिल्कुल ठीक बात।
कर्म से आप पीछा नहीं छुड़ा सकते।
प्रशांत जी, बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है ये और बहुत मज़ा आ रहा है आपसे बात करते हुए। अभी हम लोग प्रेत, भूत प्रेत की सबकी बातचीत कर रहे थे, तो ये जो योनि होती है, ये कितनी तरह की योनि होती है?
चौरासी लाख।
मनुष्य योनि कब प्राप्त होती है?
चौरासी लाख पार करने के बाद।
उससे पहले कौन कौन सी योनि से गुजरना पड़ता है?
उससे पहले आपको भूत प्रेत जिन पिशाच पिशाचनी, इतनी सारी होती हैं।
अच्छा, ये इतनी सारी होती हैं। तो प्रेत योनि क्या होती है?
अगर आप प्रेत योनि की बात करें तो प्रेत योनि में वो जाते हैं जिनका कभी पिंडदान नहीं हुआ हुआ होता ठीक से। जैसे हम
पिंडदान यानी कि जैसे कनागत में लोग में जो पूजा हम लोग श्राद्ध करते हैं?
कनागत इनका अगर श्राद्ध ठीक तरीके से विधि विधान से नहीं करते तो ये प्रेत योनि में ही रह, रह जाते हैं और इन्हीं की वजह से पितृदोष लगता है।
तो पितृदोष के बारे में कैसे पता चलता है? आप देख के बता देते हैं क्या?
देखिए, पितृदोष में एक चीज़ हमेशा नोटिस कीजिएगा, कभी परिवार फल नहीं पाएगा। अगर किसी को पितृदोष नहीं भी है ना, अगर और वो उस घर में रह रहा है, उस इंसान के साथ रह रहा है जिसको पितृदोष लगा हुआ है, वो भी नहीं फल पाएगा कभी।
अच्छा।
ठीक है। दूसरी चीज़, लेडीज़ को कंसीव करने में दिक्कत आएगी जिनको पितृदोष लगा हुआ है।
हम्म हम्म।
होता क्या है कि अब जैसे ईश्वर लोक है, बीच में पितृलोक है, हम धरती लोक पे हैं। ईश्वर को अगर कुछ देना भी होता है ना तो वो पितरों से पूछ के देते हैं।
इसलिए कहते हैं शादी में जब भी हम शुरुआत करते हैं तो हम सबसे पहले पितरों की पूजा करते हैं, उसके बाद शादी की सारी चीज़ें शुरू होती हैं।
जी। जी।
ये सब चीज़ें जो बनाई गई हैं वो ऐसे ही तो नहीं बनाई गई हैं, लोग समझ के ही बनाई गई हैं, तभी लोग उसको फॉलो भी करते हैं
देखिए, लोग फॉलो करते हैं, करना भी चाहिए।
और करना चाहिए।
बस ये है कि आपको विधि विधान पता होता होना चाहिए। अगर आपको प्रॉपर विधि विधान पता है और आपके पितृ आपके साथ हैं, तो आपको मतलब ये लगा लो भगवान की पूजा तो खैर नॉर्मली सभी करते हैं, आपको किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे अगर आपके पितृ आपके साथ में हैं तो।
ज
दूसरी चीज़, पितृ हमेशा आपके पितृ और आपके इष्ट हमेशा आपको इन जो गंदी आत्माएं होती है इन चीज़ों से बचाती हैं हमेशा।
हम्म।
जब भी आपके ऊपर कुछ तंत्र प्रयोग किया जाता है तो आपके पितृ और आपके इष्ट ही उस चीज़ के आगे अड़ते हैं,
जैसे आपने अभी बताया ना, पितरों को सबसे पहले देना चाहिए, करना चाहिए। घरों में हमने देखा है कोई भी सामान घर में बाहर से आता है, खाने पीने की चीज़ें, मिठाई, स्वीट या फल कुछ भी आता है तो सबसे पहले पितरों के नाम से निकाल दिया जाता है।
निकाला जाता है।
यानी कि उसमें कोई भी बाधाएं और कुछ भी चीज़ें हों वो आप पे असर भी नहीं करेंगी और आपको फलेंगी फूलेंगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये एक पैटर्न लोग आजकल फॉलो नहीं करते, बहुत से घरों में आज भी फॉलो किया जाता है और मुझे लगता है करना चाहिए। कम से कम आप पितृ कौन होते हैं?
पितृ हमारे पूर्वज, जिनसे हम इस हम सृष्टि में आए हैं,
पूर्वज होते हैं ना, आए हैं तो उनको याद तो हम जितना करें उतना कम है, है ना, और याद करना चाहिए।
उतना कम है। बिल्कुल करना चाहिए,
तो ये तो एक बहुत अच्छी चीज़ है जिसको हमें फॉलो करना ही चाहिए।
बिल्कुल करना चाहिए।
अच्छा प्रशांत जी, एक चीज़ और बताइए, जैसे आप ऊपरी बाधा का मान लीजिए आपके पास जैसे फ़ोन आता है या मैसेज आता है, उसके बाद ही आप उस पर वर्क करते होंगे, तो जैसे ही आपके पास फ़ोन आता है तभी आप कुछ अंडरस्टैंड कर लेते हैं या उस जगह पे जाके ही आप अंडरस्टैंड करते हैं?
जी। नहीं, हम कभी भी फ़ोन पे इतनी वार्तालाप नहीं करते इस चीज़ को लेके।
अच्छा, तो उस जगह पे पहुंच के
जगह पे पहुंच के ही आप एग्जैक्ट चीज़ को देख पाओगे, समझ पाओगे क्या चीज़ है।
तो उसमें आपके किस तरीके के सवाल होते हैं? कुछ खाने पीने की से रिलेटेड भी कुछ चीज़ें होती हैं क्या?
बिल्कुल होती हैं।
जैसे मैं कुछ जानना चाह रही थी।
जैसे अगर लगा लो कि किसी इंसान के घर में गया, उसको ऊपरी बाधा है, सबसे पहले तो ये देखना पड़ेगा कि ये खुद से आई है या किसी ने भेजा है।
हम्म हम्म। हम्म। ठीक है।
अगर किसी ने भेजा है तो या तो खिलाया होगा या मंत्रों के थ्रू भेजा है। अब मंत्रों के थ्रू अगर कोई भेजता है तो उससे ये रहता है कि अगर वो इंसान शुद्ध शाकाहारी है तो वो मांस खाना ज़रूर स्टार्ट कर देगा, शराब पीना स्टार्ट कर देगा।
अच्छा।
मतलब जो इंसान बचपन से ही नहीं कर रहा कोई नशा, वो एकदम से नशा करना चालू कर दे।
अच्छा, इसमें मैं देखती हूँ कुछ लैंग्वेज का भी होता है क्या? वो दूसरी जो भाषा उसने कभी नहीं बोली वो भाषा भी बोलने लगते हैं।
पोजेस, क्योंकि अब कई बार आप देखेंगे कि एक कोई पर्टिकुलर इंसान है वो अलग अलग लैंग्वेजेस बोल रहा है।
जैसे मुझे आपसे बात करते हुए एक, एक मुझे मूवी का सीन याद आ रहा है, भूल भुलैया मूवी है ना।
जी।
भूल भुलैया मूवी में जो कॉन्सेप्ट, मतलब जो मैंने देखा उसमें मूवी में विद्या बालन करेक्टर में थी, जो भूल भुलैया के उस करेक्टर में, तो उस पर दिखाया कि दो चीज़ें दिखाई वहाँ पे, साइंस भी दिखाया और वहाँ पे हवन पूजा करते हुए भी दिखाया, दोनों चीज़ों को कनेक्ट किया था। तो ऐसा नहीं था कि उसमें ये भी दिखाया ऊपरी बाधा भी थी और साइंस अपनी उसकी साइकोलॉजिकली आप जो कहो कि उससे रिलेट करके निकाला गया, एक साइंटिस्ट भी था वहाँ पे, तो वो क्या था मैं वो भी आपसे जानना चाहती हूँ।
देखिए।
उसमें जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है, मतलब विद्या बालन को जो लैंग्वेज बोलती थी वो अलग अलग लैंग्वेज, जो उसने कभी भाषा में बात ही नहीं की, तो ऐसा तो सुनने में मेरे पास भी बहुत सारी चीज़ें मैंने सुनी कभी कई बार कि लोग अलग अलग भाषाएं बोलने लगते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसको हम साइंस से भी कनेक्ट करते हैं क्या? जैसे साइंस नहीं मानती, लेकिन उस मूवी में दोनों चीज़ें दिखाई गई हैं।
अच्छा एक बात बताइए, मैं आपको बोल रहा हूँ कि सामने कुआँ है, वहाँ नहीं जाना,
हम्म।
लेकिन आपकी इच्छा है वहाँ जाने की।
ठीक है।
मैंने आपको तरह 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 की डर दे दिए कि वहाँ ऐसा है, ये है, वो है, आपको फिर भी जाना है।
हम्म हम्म। यानी कि मुझे कोई शक्ति खींच रही है वहाँ पे, फिर आपने दिमाग में भर दिया कि वहाँ नहीं जाना है,
नहीं, साइकोलॉजी, वहाँ नहीं जाना है, फिर भी आपको जाना है, आपको अब होड़ हो गई है उस चीज़ की, मुझे देखना है।
कि मुझे देखना है,
पहली चीज़ तो वो साइकोलॉजी का पार्ट ये हो गया। अब उसने जब वो चीज़ देख ली, मान ली, तो वो चीज़ उस पर हावी हुई। हावी होने का मतलब ये नहीं होता कि कोई किसी का मर्डर कर दे या किसी का खून कर दे, उसमें तो बहुत चीज़ें बहुत एक्सट्रीम वाली दिखाई हैं। लेकिन हाँ, ये हो सकता है कि वो डिफरेंट तरीके की लैंग्वेज बोलने लगे। वहाँ शास्त्री की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि साइकोलॉजिकली सिर्फ एक डॉक्टर ही ठीक कर सकता है, बट जो ऊपरी बाधा है वो सिर्फ एक साधक ही सही कर सकता है, इसलिए दोनों का कॉम्बिनेशन है।
सही कर सकता है, इसलिए दोनों का कॉम्बिनेशन वहाँ पे दिखाया गया है। तो इस टाइप की जो चीज़ें हैं आपके पास आई अभी?
नहीं, साइकोलॉजी वाली तो मेरे पास आज अभी तक नहीं आई।
नहीं आई, ऊपरी बाधा से रिलेटेड आई।
नहीं, ऊपरी बाधा से रिलेटेड बहुत
सबसे ज़्यादा किस तरह के केस आपके पास आते हैं?
सबसे ज़्यादा मेरे पास केस आते हैं मसान को लेके।
किसको लेके?
मसान
ये क्या होती है?
मसान एक इतनी सी पूंछ होती है सिर्फ, वो अगर हावी हो जाए तो वो आपको पाँच दिन के अंदर मृत्यु लोक पहुंचा सकती है।
अच्छा, ये क्या चीज़ होती है मतलब?
मसान बेसिकली शमशान से छोड़ा जाता है।
और छोड़ता कौन है उसे?
तांत्रिक पैसा मिल रहा है जो करवा रहा है।
तांत्रिक क्यों करते हैं ऐसा? कौन देता है पैसा?
भाई आप एक चीज़ बताओ मेरे को, आप ऊपर चढ़ रहे हो, ठीक है, और कोई आपसे जल रहा है तो कैसे ना कैसे करके तो आपको नीचे खींचेगा ही।
हम्म। अच्छा, जो तांत्रिक होते हैं, ये जो पूजा करते हैं शमशान घाट में, तो इनकी जो सिद्धि प्राप्त होती है, तो क्या ये तंत्र विद्या में कहीं लिखा हुआ है क्या कि पूजा सिद्धि जो प्राप्त होगी वो आप शमशान घाट में करेंगे तभी प्राप्त होगी?
हम्म। देखिए, शमशान घाट में हमेशा निम्न योनियों की सिद्धियाँ होती हैं। निम्न योनि से डाकिनी, शाकिनी, चुड़ैल, पिशाचनी, इनकी सिद्धियाँ होती है और इन्हीं से बुरे कर्म करवाए जाते हैं।
अच्छा।
ठीक है, हालांकि मैं अगर कोई साधना करना चाहेगा तो मैं ये चीज़ तो बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूँगा
हम्म हम्म।
कि आप शमशानी साधना करो। शमशानी साधना से आप, ठीक है, आपको एक चीज़ प्राप्त करनी है वो प्राप्त कर लोगे आप, लेकिन खुद का नुकसान है उसमें।
लेकिन खुद का नुकसान भी तो है। अच्छा, ग्रस्त वालों को तो कभी नहीं करनी चाहिए।
कभी नहीं करनी चाहिए, कभी भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो चीज़ आप पे हावी नहीं होगी। आपने तो खैर साधना करके अपना और वैसे ही बढ़ाया हुआ है, वो चीज़ आप पे हावी होगी नहीं।
तो प्रशांत जी, आज आपने बहुत अच्छी हमें अ, अपनी रियल स्टोरीज़ बताई आपने, और आप लोगों की सेवा कर रहे हैं, बाधाओं से मुक्त कर रहे हैं उनको अपनी शक्तियों के, जो माँ कामाख्या देवी और काली की शक्तियाँ जो आपके पास हैं। आपने इतना समय हमें दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।